स्लग व्रध्धा आश्रम में बुजूर्ग की मौत 24 गंटे रखा रहा शब समाज कन्यान विभाद द्वारा संचालित व्रध्धा आश्रम में एक अग्यात बुजूर्ग की मुई मौत शब पी-म का इंतजार करता रहा 24 गंटे जिला प्रशासन और आश्रम प्रबंधन की मिली लापरवाही खबर चलने के बाद मौके पर पहुंचे उप जिला अधिकारी शब पी-म को भेजा मचा हरकम कोतवाली हयातनगर के गाउं बबैना में स्थित है यह है आश्रम योगी सरकार चाहें कितने भी प्रयास कर ले लेकिन जिला प्रशासन के अधिकारी अभी भी लापरवा बने हुए हैं जिसका जीता जाकता उड़ारंड देखने को मिला कोतवाली हयातनगर छेतर के गाउं बबैना स्थित समाज कल्यान विभाग द्वारा संचालित व्रधा आश्रम में जहां बेघर हुए हूं या उलाद द्वारा निकाले गए बुजूर्ग काफी संख्या में रहते हैं लेकिन यहां पर कुछ समय पहले सरकारी एस्पताल चंदोसी द्वारा एक अग्याद बुजूर्ग को आश्रम में देखबाल के लिए भेजा गया था लेकिन व्रद्धा आश्रे के प्रबंधन द्वारा ठीक से देखबाल नहीं की गई और कल उसकी मौत हो गई लेकिन बुजूर्ग की मौत हो जाने के बाद आश्रम प्रबंधन और जिला प्रशासन की लापरवाही की हध हो गई जब बुजूर्ग का शव कल से लेकर आज तक 24 घंटे बीतने के बाद भी कोई जिला प्रैशासन का अधिकारी या पुलिस अधिकारियों ने शव पी-म के लिए नहीं बेजा और बुजूर्ग का शव पी-म और दास अंसकार का इंतजार करता रहा जब भारत समचार खबर चली तो जिला प्रैशासन में हलकंप मच गया और आनन्फानन में उपजिला अधिकारी संभल राजेश कुमार आश्रम पहुंच गए और शीगरी पुलिस से शव पी-म को भिजवाया वार्डन ने आश्रम की जिम्मेदारी से पल्ला जारते हुए ब होस्पिटल सरकारी से एमूलेंज में 28 तारी को रात को बेज दी है ठेक तो इनको मैंने देखा तो उनकी हालत सीरेश थी नहीं चाय पानी पिलवाई इनको आराम से सुलवाई कमरे में सुवे इनको 29 तारीक में कपड़े अपड़े बदलवाई नई कपड़े पिनाई और रनकी साही से सिवा की थोड़ी देर वाद साही सलामात रहे जे उसके बाद इनकी 30 तारीक को 29 के बाद 30 तारीक को इनको कर लें नाइट में मिर्तु होई तो अब ये क्या जानकारी कुछ नहींगे जानकारी मैंने इनको नमबर ले लेके इधर उधर से इनके सर्तन में जानकारी भी दिये थाना यातनगर और मैंने कोतवाल सापको भी सूचित कर दिया क्या ट्वी